Hello children, hello all of you. हमने आपके चैप्टर फोर्थ के फर्स्ट पार्ट को डिस्कस किया था, जिसमें कि हमने एक डंकी और एक डॉग की स्टोरी को देखा था, ठीक है। एक वॉशरमैन था जिसके पास एक डंकी और एक डॉग था, ठीक है। एक डंकी किसे बोलते हैं? डंकी गधे को बोलते हैं और डॉग आपको पता है कुत्ते को बोलते हैं। वॉशरमैन बोलते हैं धोबी को, ठीक है। एक धोबी के पास जो कुत्ता और, और डंकी था, उसकी एक स्टोरी हमने डिस्कस की थी इसके फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। ये आपका UP Board Class-6 English का चैप्टर फोर्थ है, ठीक है। Name of this chapter the donkey and the dog. आज हम इसके सेकंड पार्ट में इसके क्वेश्चन आंसर और एक्टिविटी को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आज हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे इसके सेकंड पार्ट में और इसकी एक्टिविटी करेंगे। यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है वीडियो का तो आप देख लीजिए इसका, ठीक है। यदि आप फर्स्ट पार्ट नहीं देखेंगे और सेकंड देखेंगे तो आपको क्वेश्चन आंसर ठीक से समझ में नहीं आएंगे, ठीक है। तो पहले आप स्टोरी देख लीजिएगा, उसके बाद में आप क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट को देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। First is answer the following question. नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए गए हैं, इनके आपको आंसर देने हैं, ठीक है। फर्स्ट आपसे पूछा गया है कि what did donkey use to carry, ठीक है। जो डंकी था वो क्या चीज ले जाया करता था? कैरी मतलब ले जाना, ठीक है। डंकी क्या ले जाया करता था? तो डंकी किन चीजों को ले जाता था? वो कैरी करता था, वो लोड को ले जाया करता था, ठीक है। Donkey use to carry the load of clothes, ठीक है। गधा कपड़ों का भार ढोता था, ठीक है। इसका फर्स्ट का आंसर आप क्या लिखेंगे? आई होप आंसर आपको डिस्प्ले हो रहा होगा, ठीक है। ये आपका एक आंसर है, the donkey use to carry the load of clothes. Clothes किसको बोलते हैं? क्लॉथ्स बोलते हैं कपड़ों को। लोड मतलब होता है भार, कैरी मतलब ले जाता था, ठीक है। यूज टू, यूज टू का मतलब जो हैबिट है उसकी ले जाने, वो ये काम करता था, ठीक है, ये करना उसकी आदत थी। तो डंकी जो था, गधा था, वो कपड़ों को, कपड़ों का भार ढोता था, कपड़ों को ले जाया करता था नदी के किनारे, ठीक है। तो the donkey use to carry the load of clothes, ठीक है, कपड़ों का भार वो ढोता था। Next is why could the washerman not lift the donkey, ठीक है। क्यों वॉशरमैन डंकी को नहीं उठाता था? लिफ्ट का मतलब क्या होता है? लिफ्ट का मतलब होता है उठाना, ठीक है। लिफ्ट का मतलब क्या है? उठाना, ऊपर की तरफ उठाना। तो क्यों वो गधे को नहीं उठाता था? वॉशरमैन कहते हैं धोबी को। तो धोबी क्यों गधे को नहीं उठाता था? क्यों नहीं उठाता था? अगर यदि आपने स्टोरी वाला वीडियो सुन रखा है इसका फर्स्ट पार्ट, तो आप इसका आंसर फटाफट दे लेंगे। वो इसलिए नहीं उठाता था क्योंकि गधा बहुत बड़ा और बहुत भारी था, ठीक है, और धोबी जो था उसे नहीं उठा सकता था। तो इसका आंसर आप क्या लिखेंगे बी का, ठीक है, यहाँ आपको डिस्प्ले हो रहा है आंसर, आप देख लीजिए। बी का answer the donkey was too big, ठीक है, टू बिग का मतलब बहुत बड़ा, डंकी बहुत बड़ा था, गधा बहुत बड़ा था, एंड टू हैवी और बहुत भारी भी था, ठीक है, to be lifted by the washerman, washerman के उठाने के लिए गधा बहुत भारी था और बहुत बड़ा भी था, इसलिए वो उसे नहीं उठा सकता था, ठीक है। तो the donkey was too big and too heavy to be lifted by the washerman, washerman के द्वारा उठाए जाने के लिए गधा बहुत भारी और बहुत बड़ा था। Okay, next is how did the washerman show his love for the dog, ठीक है, वॉशरमैन जो था, वॉशरमैन कहते हैं धोबी को, जो धोबी था वो किस तरह से अपना प्रेम कुत्ते को दिखाता था। सो का मतलब है दिखाना, हिज लव मतलब अपना प्रेम, ठीक है, फॉर द डॉग, डॉग के लिए, कुत्ते के लिए वो अपना प्रेम किस तरह से दिखाया करता था। तो कैसे दिखाता था? मालिक कुत्ते को गोद में उठाता था, ठीक है, वो कुत्ते को गोद में उठाता था ना, और गोद में उठाकर वो उसे अंदर ले जाया करता था। तो आप इसका सी का आंसर लिखेंगे आप, द मास्टर, मास्टर कहते हैं मालिक को, आ, मास्टर आया है वॉशरमैन के लिए। The master use to lift the dog in his arms, ठीक है, जो, जो मास्टर था वो अपने आर्म से अपने हाथों में कुत्ते को उठाता था, ठीक है, अपनी गोद में उठाता था। एंड टेक हिम, टेक मतलब ले जाना, हिम, हिम आया है डॉग के लिए, वो उसे उठा कर ले जाता था। इनसाइड द हाउस, ठीक है, वो घर के अंदर उसे उठाकर ले जाया करता था, अपने हाथों में उठाकर वो उसे घर के अंदर ले जाया करता था। Next is why did donkey want to live in the house, ठीक है, why did the donkey, donkey क्यों जाना चाहता था, वांट मतलब चाहना, to live in the house, वो घर में क्यों रहना चाहता था, ठीक है, डंकी घर में क्यों रहना चाहता था, गधा जो था वो घर में क्यों रहना चाहता था, लिव मतलब होता है रहना, तो वो क्यों रहना चाहता था घर के अंदर, वो घर के अंदर रहना चाहता था क्योंकि डॉग रहता था तो उसे जेलस होती थी डॉग से, है ना। तो डी का आंसर आप लिखेंगे द डंकी वाज जेलस, ठीक है, जेलस कहते हैं जलन को, ठीक है, डंकी जो था वो जेलस था, उसे ईर्ष्या होती थी, जेलस मतलब ईर्ष्या होती है, उसे ईर्ष्या होती थी ऑफ द डॉग, ठीक है, जो डंकी था, गधा था, उसे डॉग से, कुत्ते थी, कुत, जो कुत्ता था उससे उसे ईर्ष्या होती थी, ठीक है, जेलस का मतलब ईर्ष्या होना होता है, तो डंकी को कुत्ते से ईर्ष्या होती थी। The donkey was jealous of the dog ठीक है? जो डंकी था वो कुत्ते से जलता था। Who lived with the master in the house क्योंकि वो मालिक के साथ घर के अंदर रहता था। हु किसके लिए आया है यहाँ? हु आया डॉग के लिए। Who lived क्योंकि वो रहता था विद द मास्टर मास्टर के साथ रहता था इन द हाउस सो इसीलिए, ठीक है? सो मतलब इसीलिए it also wanted to live in the house इसीलिए वो भी घर के अंदर रहना चाहता था, ठीक है? इसीलिए गधा भी जो था वो घर के अंदर रहना चाहता था, ठीक है? वीडियो को होल्ड डाउन आप करेंगे, वीडियो को होल्ड डाउन करने के बाद इन क्वेश्चंस को आप अपनी बुकलेट में नोट डाउन करेंगे, ठीक है? अपनी बुक में इन्हें नोट डाउन अपनी नोटबुक में इन्हें नोट डाउन करना ताकि आपको याद करने में आसानी हो, ठीक है? Next is what did the washerman tell the donkey, ठीक है? वॉशरमैन ने डंकी को क्या कहा? वॉशरमैन ने गधे को क्या कहा? ठीक है? टेल मतलब कहना, डंकी को वॉशरमैन कहते हैं, वॉशरमैन कहते हैं धोबी को, ठीक है? तो धोबी ने कुत्ते उससे गधे से क्या कहा था, ठीक है? तो क्या कहा था उसने? The washerman told the donkey, washerman ने मंकी डंकी से कहा, वॉशरमैन ने डंकी से कहा, टोल्ड मतलब कहना, ठीक है? वॉशरमैन कहते हैं धोबी को, डंकी कहते हैं गधे को, ठीक है? तो धोबी ने गधे से कहा दैट, दैट मतलब कि ही वाज मच बिगर, वो बहुत बड़ा है, ठीक है? मच मतलब बहुत, बिगर कहते हैं बड़े को, वो बहुत बड़ा है। So he couldn't come inside the house to stay, इसलिए वो घर के अंदर रहने के लिए नहीं आ सकता, ठीक है? स्टे मतलब रहने, रहना, ठीक है? हाउस मतलब घर के अंदर, इनसाइड कहते हैं अंदर, कम मतलब आना, ठीक है? कुडंट, कुडंट का मतलब नहीं आ सकता, वो बहुत बड़ा है इसलिए वो घर के अंदर रहने नहीं आ सकता। He also said that the donkey was too heavy to the lifted, और वो ये भी कहता है, वो डंकी को ये भी कहता है कि वो बहुत भारी भी है, ठीक है? दैट की donkey was too heavy, too heavy मतलब बहुत भारी, ठीक है? वो बहुत भारी है टू बी लिफ्टेड, उठाने के लिए, ठीक है? वो डंकी बहुत भारी है उठाने के लिए, इसलिए वो उठे उठा भी नहीं सकता। But he loved the donkey and the dog alike, alike मतलब सेम, ठीक है? लेकिन वो कहता है कि वो डंकी से और डॉग से बराबर प्यार करता है, बराबर प्रेम करता है, ठीक है? ही किसके लिए आया है? वॉशरमैन के लिए। लव्ड, वो कहता है कि वो जो है वॉशरमैन है वो डंकी से और कुत्ते से बराबर प्रेम करते हैं। अलाइक का मतलब होता है समान रूप से, ठीक है? आई होप आपको समझ में आया होगा।
Next is why should we not copy other. हमें दूसरों को कॉपी क्यों नहीं करना चाहिए, हमें दूसरों की नकल क्यों नहीं करनी चाहिए, ठीक है, क्यों नहीं करनी चाहिए? क्योंकि हम सब अपने आप में खास हैं, विशेष हैं, ठीक है, यूनिक हैं, इसलिए हम, हमें दूसरों की नकल नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो आप इसका एफ का आंसर आप लिखेंगे यहाँ पे कि वी आर ऑल यूनिक, हम सभी विशेष हैं, हम सभी खास हैं, ठीक है। यूनिक का मतलब होता है खास, विशेष। एंड डिफरेंट फ्रॉम अदर, और हम एक दूसरे से अलग हैं, ठीक है। डिफरेंट कहते हैं अलग होना, फ्रॉम अदर्स हम एक दूसरे से अलग हैं, हम दूसरों से अलग हैं। सिमिलरली उसी तरह से we have our own particular reputation and position, हमारी एक विशेष पहचान है, ठीक है, हमारी एक विशेष पहचान है, हमारी एक विशेष पोजीशन है, विच इज यूनिक, जो कि बहुत ही खास है, ठीक है। हमारी एक अलग अपनी पहचान है, हमारी अलग अपनी पोजीशन है, हम अपने आप में खास हैं और ठीक है, यूनिक कहते हैं खास होना, विशेष होना। Therefore we should not copy other, इसीलिए हमें दूसरों को कॉपी नहीं करना चाहिए, ठीक है। हमें सिर्फ अपने एफर्ट करने चाहिए, अपने प्रयास करने चाहिए, ना कि दूसरों को कॉपी करना चाहिए, ठीक है। आई होप आपको समझ में आए होंगे। Now match the following to form correct sentence, ठीक है, इनको आपको अब मैच करना है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन होगा क्योंकि ये सेंटेंस आपको एक साथ दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। मैच करने के लिए तो कुछ अ-, अलग होने चाहिए, कुछ डिस्टेंस होना चाहिए इनके बीच, जो इनके बीच दिख नहीं रहा है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, मैं यहाँ आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। फर्स्ट इज द डंकी, ठीक है, डंकी के बाद यहाँ पर एक गैप होना चाहिए था जो नहीं है यहाँ पे बुक में आपकी, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसे गैप मान के चलिए कि द डंकी, द मास्टर, ठीक है, द डॉग, इनके बीच में एक गैप है, द मास्टर, इनको आप गैप मान के चलिए, ठीक है। ये सेंटेंस अलग है और ये अलग है, और ये इस वाले पार्ट को आपको इस पार्ट से मैच करना है, ठीक है। तो द-, अब डंकी क्या काम करता था, यहाँ आपको मैच करना है। The donkey lifted the dog in his arm, ये तो बात गलत है, ठीक है। डंकी कोई डॉग को थोड़ी अपने हाथों में उठाता था, ठीक है। फिर अब आप इस साइड वाले सेंटेंस देखिएगा, ठीक है, आप अपनी बुक में, अ, नोटबुक में इनको साफ से लिख लीजिएगा। फिर The donkey that he was much bigger, वो बहुत भारी था, ठीक है। फिर carried the load of clothes, ये बात ठीक है कि जो डंकी था वो कैरी करके ले जाता था कपड़ों को, कपड़ों के बोझ को वो ढोता था, ठीक है। तो आप इसको इससे मैच हो जाएगा ये, ठीक है। जो डंकी था वो कपड़ों के बोझ को ढोता था, आप अलग से लिख लीजिएगा, ठीक है। फिर द मास्टर, मास्टर में क्या आएगा? The master that he was much bigger, no, lifted the dog in the arm. अब मास्टर क्या क्या काम था? मास्टर जो है ये डॉग को अपने हाथों में उठाता था, ठीक है। इसके लिए आप इसको मैच करेंगे। नाउ द डॉग, अब डॉग क्या करता था? That he was much bigger, वो बिगर तो नहीं था, ठीक है, ये वाला तो हम कर चुके हैं। फिर told the donkey stayed inside the house, ठीक है, ये मास्टर ने किससे कहा था? Told the donkey stay inside the house, ठीक है, ये बात तो डंकी को बाहर रहने, इनसाइड द हाउस, इनसाइड का मतलब क्या होता है? अंदर, ठीक है, तो इनसाइड का मतलब क्या होता है? अंदर। यहाँ पर जो डॉग था वो कहाँ रहता था? डॉग जो था वो घर के अंदर रहता था, ठीक है, डॉग जो था वो कहाँ रहता था? वो घर के अंदर रहता था। फिर master told the donkey, master ने डंकी से कहा था, क्या कहा था मास्टर ने डंकी से? मास्टर ने डंकी से कहा था कि वो बहुत ही हैवी है, ठीक है, दैट कि ही वाज मच बिगर, कि वो बहुत ही हैवी है, ठीक है। तो इसको आप नोटबुक में साफ साफ नोट कर लेना, वरना बहुत कंफ्यूजन होगा इनमें, क्योंकि इनमें स्पेस नहीं है। तो मास्टर ने किससे कहा था? Master told the donkey that he was much bigger, कि वो बहुत ही बिगर है, वो बहुत भारी है, ठीक है। आई होप ये आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। ये वाला हम कर चुके हैं। द मास्टर, और मास्टर क्या करता था? ये the master lifted the dog in his hand, ठीक है, मास्टर डॉग को अपने हाथों में उठाकर ले जाया करता था, ठीक है। इसको आप मैच कर लेंगे। ये फर्स्ट वाला मैं आपको समझा चुकी हूँ पहले। इसको आप द डंकी क्या करता था? Donkey carry the load of clothes, ठीक है, ये क्लॉथ्स के क्लॉथ्स को ये कैरी करता था, ठीक है, क्लॉथ्स को ले जाता था, कपड़ों के बोझ को ढोने का काम करता था, ठीक है। तो ये साफ साफ आप लिख लेना अपनी बुक में, ठीक है, अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लेना। फिर भी अगर नहीं समझ में आता है, कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे बताना, फिर मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी, ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिख दूंगी आपके लिए।
वर्ड पावर, अब आपको यहाँ कुछ वर्ड पावर दिए गए हैं, यहाँ आपको फिल करने हैं, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स, ये जो ब्लैंक्स इनको आपको भरना है यहाँ पे। By choosing the correct word, ठीक है, सही शब्दों का इस्तेमाल करके वाई द बॉक्स, यहाँ आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, इनका इस्तेमाल करके आपको इनको कंप्लीट करना है, ठीक है। तो फर्स्ट इज अतुल्स ग्रैंडफादर, ठीक है, ग्रैंडफादर कहते हैं दादाजी को। अतुल के जो दादाजी हैं dash him for his bravery, bravery कहते हैं बहादुरी के लिए, ठीक है। तो उनके दादाजी ने उनकी, अतुल की बहादुरी के लिए क्या किया होगा, उन्होंने उसकी पीठ थपथपाई होगी, ठीक है। तो पीठ थपथपाने को क्या कहते हैं, पैटेड, ठीक है, क्या कहते हैं, पैटेड कहते हैं। तो आप यहाँ पे पैटेड भर लोगे, ठीक है, यहाँ पे आप फिल कर लेना, ठीक है, यहाँ आप पैटेड भर लोगे। तो अतुल के दादाजी ने उसकी बहादुरी के लिए उसकी पीठ थपथपाई, ठीक है, ब्रेवरी कहते हैं बहादुरी को, ठीक है, पैटेड का मतलब पीठ थपथपाना। Next is dash your ice cream before it melt. Melt का मतलब होता है पिघलना, ठीक है, आपकी आइसक्रीम पिघल जाए इससे पहले आपको क्या कर लेना चाहिए, उसे चाट लेना चाहिए या खा लेना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो आप बॉक्स में दिया गया उसी के अकॉर्डिंग आप भरेंगे। तो यहाँ पे लीक, लीक जो आया है ये किसके लिए आया है, चाट लेने के लिए। तो यहाँ पे आप क्या भरेंगे कि आपकी आइसक्रीम पिघल जाए उससे पहले आप इसे चाट लीजिए, ठीक है। एल आई सी की, एल आई सी के लीक मतलब होता है चाट लेना, ठीक है, लीक मतलब चाट लेना। तो आप अपनी आइसक्रीम चाट लीजिए उससे पहले कि वो मेल्ट हो जाए, वो पिघल जाए, मेल्ट मतलब पिघलना। Next is the balloon seller was selling balloons of dash colours, ठीक है। जो बलून सेलर है, बलून किसको बोलते हैं, गुब्बारों को, सेलर कहते हैं बेचने वाले को, ठीक है। जो बलून सेलर है, गुब्बारा बेचने वाला है, वो बेच रहा है सेलिंग बलून्स, वो गुब्बारे बेच रहा है, वो गुब्बारे बेच रहा था ऑफ डैश कलर। तो यहाँ पे किस किस कलर्स आया है, तो यहाँ होगा डिफरेंट कलर। जो वो बलून बेच रहा था वो अलग अलग रंगों के, ठीक है, अलग अलग रंगों के गुब्बारे वो बेच रहा था। तो यहाँ आप डिफरेंट लिखेंगे, ठीक है। वो जो गुब्बारा बेचने वाला था, गुब्बारे बेचने वाला अलग अलग रंग के गुब्बारे बेच रहा था, ठीक है। Next is people keep their cattle in. Cattle किसे कहते हैं, कैटल कहते हैं पशुओं को, ठीक है। कीप मतलब रखना, पीपल कहते हैं लोगों को, दियर मतलब अपने, ठीक है। लोग अपने पशु रखते हैं, कहाँ रखते हैं, ठीक है, ऐसी जगह रखते हैं ना जहाँ पे शेडिंग हो, ठीक है, शेड हो, जहाँ पे छाया हो, शेड कहते हैं छाया को। छाया की जगह कोई भी हो सकती है, आपका छप्पर हो सकता है, टीन शेड हो सकता है, ठीक है, कोई भी शेड वाली जगह हो सकती है जहाँ आप पशुओं को रखते हैं, कैटल कहते हैं पशुओं को, ठीक है। तो इन्हें आप ऐसे भर लेंगे अपनी बुक में। Now fill in the वॉवेल। अब आपको वॉवेल यहाँ पे भरने हैं, ठीक है। पहले तो आप ये जान लीजिए कि वॉवेल होते क्या हैं। वॉवेल हमारे पाँच होते हैं, ठीक है। पाँच वॉवेल होते हैं, कौन कौन से होते हैं? वॉवेल हमारे पाँच होते हैं, वो पाँच होते हैं। सबसे पहला है ए, फिर ई, फिर आई, फिर ओ और यू, ठीक है। ये हमारे पाँच होते हैं वॉवेल, ठीक है, जो आपको यहाँ पे भर के इन्हें कंप्लीट करना है, ठीक है। अब यहाँ कौन कौन से वॉवेल आएँगे ये आपको भरना है और कंप्लीट करना है। आगे से आप याद रखेंगे कि हमारे पाँच वॉवेल होते हैं, ए, ई, आई, ओ और यू, ठीक है। तो इनको भर के आपको ये टेबल कंप्लीट करनी है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या भरेंगे आप इसमें। अब आप यहाँ पर देखिए एक टेबल है जो यहाँ कंप्लीट की हुई है, ठीक है। यहाँ पे आप क्या भरेंगे, सबसे पहले आप अपनी बुक में ट्राई करना। यहाँ पर देखिए ए भरा हुआ है, ठीक है, इस कॉलम में आप ए भरेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप ए भर लोगे, फिर लास्ट में भी आप ए भर, ओ भरेंगे लास्ट में, ठीक है। यहाँ पे ए और ओ आप दो भरेंगे तो यहाँ क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका मैंगो, ठीक है। ये क्या बन जाएगा आपका मैंगो। ये देखिए आप यहाँ देख सकते हैं, कंप्लीट करके बताया है मैंने, ठीक है। यहाँ पे ये बन जाएगा मैंगो, ठीक है। फिर दूसरे में सी एच लिखा हुआ है, आप ए और आई वॉवेल है हमारे, यहाँ पे आप ए भर दोगे और आई भर दोगे तो क्या बन जाएगा आपका चेयर बन जाएगा, ठीक है। फिर इसमें सी, सी के बाद ए आप भर दोगे, ठीक है। एम, एम के बाद आप ई भरोगे और एल, तो क्या बन जाएगा, फिर कैमल बन जाएगा, ठीक है। इसी तरह से इन सभी को आपको वॉवेल भर के कंप्लीट करना है। यहाँ पे आपको डबल ई आप भर दोगे लास्ट वाले में, डबल ई तो क्या बन जाएगा, स्वीट बन जाएगा, ठीक है। ये डबल ई आप भरोगे तो स्वीट बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट वाले पे पी में पी भरा हुआ है, फिर आप ए भरेंगे, ठीक है, और यहाँ पे ई भर दोगे तो क्या बन जाएगा, पेपर बन जाएगा, ठीक है। इस तरह से इनमें से ये सारे आपको क्या करने हैं, कंप्लीट करने हैं अपनी बुक में वॉवेल भर के। तो ये सब मीनिंगफुल वर्ड इनमें बन जाएँगे। जैसे आप वॉवेल फिल करते हैं तो ये मीनिंगफुल वर्ड बन के आपके सामने आ जाएँगे, ठीक है। चलिए, तो ये टेबल आई होप आपको डिस्प्ले हो रही होगी, तो ये आप कंप्लीट कर लेना इस टेबल में देख के, यहाँ से देख के आप कंप्लीट कर लेना, ठीक है। चलिए, फिर पहला जो हमारा मैंगो बन गया था, तो मैंगो किस तरह का फ्रूट है, अब देखिए यहाँ बताया गया मैंगो कैसा, मैंगो क्या है, एक फ्रूट है, मैंगो किंग ऑफ फ्रूट्स, ठीक है। मैंगो क्या है, मैंगो फलों का राजा है, ठीक है। मैंगो किंग्स ऑफ फ्रूट, क्योंकि यहाँ पर हमने मैंगो बना लिया था यहाँ पे एम और ओ भर के, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या बन गया था, chair, we sit on it, ठीक है। चेयर पे हम बैठते हैं, सिट मतलब बैठना, ठीक है, चेयर पे हम बैठते हैं ऑन इट। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्या बन गया था आपका, नेक्स्ट आपका कैमल बन गया था थर्ड नंबर पे, ठीक है। इसमें आप जब अपने थर्ड वाला जो है आपने सी के बाद ए भरा था, एम के बाद ई भरा था और एल, तो कैमल बन गया था। तो कैमल क्या था? Camel this animal has a hump. ये कैसा एनिमल है जिसके की हम्प होता है, इसकी पीठ में एक ऊँचा सा कुबड़ सा निकला हुआ होता है, हम्प कहते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट, ये नेक्स्ट में आपने ए भरा था और ई भरा था तो ये पेपर बन गया था। Our books are made of it, हमारी जो बुक है वो पेपर से बनी हुई होती है, ठीक है। अब स्वीट, यहाँ आपने डबल ई भरा था लास्ट में, स्वीट बन गया था। अपोजिट ऑफ शोर, ठीक है, जो कि खट्टे की अपोजिट होती है, स्वीट मीठी होती है, शोर का मतलब कड़वा तीखा होता है, है ना, शोर का मतलब खट्टा होता है, ठीक है, इसका मतलब होता है खट्टा, ओके, याद रखोगे आप, खट्टा, मीठे का उल्टा होता है खट्टा। चलिए लैंग्वेज प्रैक्टिस, यहाँ पे आपको कुछ लैंग्वेज प्रैक्टिस दी गई है। Fill in the blanks with the correct preposition. अब आपको भरने हैं प्रीपोजिशन, ठीक है, ये आपके प्रीपोजिशन हैं। Among, from, above, on, over, into, ये सब क्या है, ये प्रीपोजिशन है जिनको आपको फिल करके इन्हें कंप्लीट करना है सेंटेंस को। देखिए यहाँ पे आपको कुछ सेंटेंस दिए गए हैं, इनमें आपको प्रीपोजिशन सब में भरना है जो ऊपर आपको बॉक्स में बताए गए हैं, इनमें से चूज करके, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। फर्स्ट इज, फर्स्ट में आप क्या भरेंगे, the aeroplane is fly dash the cloud, ठीक है। तो एरोप्लेन के लिए क्या आएगा, एरोप्लेन कहाँ पे उड़ता है, तो एरोप्लेन ओवर मतलब बादलों के ऊपर उड़ता है, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, ओवर, ठीक है। तो aero the aeroplane is flying over the cloud, ठीक है, ओवर द क्लाउड, ठीक है। ये कहाँ पे उड़ता है, ओवर द क्लाउड, बादलों के ऊपर उड़ता है, ठीक है। तो ये प्रीपोजिशन हो गया। Next is Roli distributed sweets dash her friends, ठीक है। रोली ने मिठाई को डिस्ट्रीब्यूट किया, डिस्ट्रीब्यूट कहते हैं बांटने को, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब क्या होता है, बांटना। तो उसने मिठाई को बांटा, किसमें बांटा होगा, अमोंग हर फ्रेंड, अपने दोस्तों के बीच, ठीक है। किसमें बांटा होगा उसने, अपने दोस्तों के बीच। तो यहाँ पे क्या आएगा, अमोंग आएगा, ठीक है। अमोंग मतलब दोस्तों के बीच उसने मिठाई को बांटा, ठीक है, अमंग मतलब के बीच। Next is the man jumped the river, ये तो हमने अभी पढ़ रखा था, बार बार आया था कि डॉग जंप कर रहा था, ठीक है। तो रिवर के अंदर जंप करने की यहाँ पे बात हो रही है, तो यहाँ कौन सा प्रीपोजिशन आएगा, ठीक है। The man jumped रिवर, रिवर के अंदर की बात हो, अगर ऊपर की बात होती तो ऑन आता, पर अंदर की बात हो रही है कि रिवर की, नदी के अंदर आदमी ने जंप किया तो क्या आएगा? इनटू प्रीपोजिशन आएगा यहाँ पे, ठीक है, इनटू मतलब अंदर। Next is I got a gift dash my friend, ठीक है, I got a gift dash my friend, मुझे अपने दोस्त से उपहार मिला। तो यहाँ पे कौन सा प्रीपोजिशन आएगा? यहाँ पे आएगा फ्रॉम, ठीक है, क्योंकि सी फॉर्म में यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा? यहाँ आप फ्रॉम भरोगे कि मुझे मेरे मित्र से उपहार मिला, ठीक है, फ्रॉम, मुझे मेरे दोस्त से उपहार मिला, मुझे मेरे दोस्त से उपहार मिला। Next is keep the note notebooks dash table, ठीक है, तो नोटबुक है आप कहाँ रखेंगे? टेबल के ऊपर रखेंगे, तो ऑन द टेबल यहाँ आएगा, क्या आएगा? ऑन द टेबल, ऊपर रखने के लिए ऑन आता है, तो यहाँ पे आपका आएगा ऑन द टेबल, ठीक है। Next is his flat was dash shop, ठीक है, उसका जो फ्लैट है वो कहाँ पर है? अबव द शॉप, शॉप के ऊपर है, ठीक है, ऊपर के लिए क्या आएगा? अबव आएगा, ठीक है, अबव, अबव द शॉप, ठीक है, उसका फ्लैट कहाँ पर है? उसका फ्लैट शॉप के ऊपर है, ठीक है, अबव मतलब ऊपर। चलिए आई होप आपको समझ में आए होंगे। Make the sentence using use to, अब आपको कुछ सेंटेंस बनाने हैं यूज टू का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है। यूज टू को हमने इस चैप्टर में बहुत पढ़ा है, यूज टू हैबिट को बताने के लिए, पास्ट फॉर्म में जो भी घटनाएँ हैबिचुअल की जा रही हैं, हैबिट में लगातार हो रही है, उनको बताने के लिए यूज टू का हम प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको दी गई हैं जिनको इस्तेमाल करके आपको यहाँ पर सेंटेंस बनाने हैं, ठीक है। तो चलिए आप कैसे बनाएँगे मैं आपको समझा देती हूँ, आप खुद से ट्राई करिएगा। जैसे आई, ठीक है, ड्रिंक कॉफ़ी, ठीक है, यहाँ देखिए यहाँ पे सब कुछ दिया है, आपको सिर्फ बनाने हैं नहीं, ठीक। आई नेम दिया है, ही, वी और अब्दुल एंड अगम दिया है, दे, सी, हर अंकल, ठीक है। तो यहाँ पे I use to drink coffee, ठीक है, I use to drink coffee, क्योंकि कॉफ़ी पीने की मेरी आदत है, मेरी हैबिट है। फिर Reena use to invite in flat, ठीक है, he use to play tennis, इनका इस्तेमाल करके, यूज टू का इस्तेमाल करके आप ऐसे सेंटेंस को बनाएँगे यहाँ पे, ठीक है। सभी के सामने आपको ऐसे यूज करने हैं, यूज टू का इस्तेमाल करना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप देखिए साइड में फिर आप बनाइएगा, जैसे आई यूज टू, ठीक है, I use to drink coffee, ठीक है, पहला कि मैं कॉफ़ी पीना पसंद करता था, ठीक है, मुझे कॉफ़ी पीनी, मैं कॉफ़ी पीता था, मैं कॉफ़ी पिया करता था, ठीक है। Reena use to live in a flat, Reena flat में रहती थी, ठीक है। He use to play tennis, वो टेनिस खेला करते थे, ठीक है। We use to exercise daily, मैं, हम रोज रोजाना व्यायाम किया करते थे, ठीक है। Abdul and Agam use to work in a factory, Abdul और आगम जो थे वो फैक्ट्री में काम किया करते थे। They use to go to mosque every day, वे रोजाना मस्जिद जाया करते थे। मॉस्क्यू कहते हैं मस्जिद को, वो रोजाना मस्जिद जाया करते थे। They use to exercise daily, वे रोजाना व्यायाम किया करते थे, ठीक है। She use to exercise daily, वह रोजाना एक्सरसाइज किया करती थी, वो रोजाना व्यायाम किया करती थी। Her uncle use to live in the flat, उनके अंकल फ्लैट में रहा करते थे, ठीक है। इस तरह से आप सेंटेंस को इनका यूज करके बना सकते हैं। यहाँ सिर्फ आपको बनाना है, सारी चीज़ें आपको दी हुई हैं, बस आपको इनको फ्रेम करना है, ठीक है। तो आई होप अब आपको समझ में आ गए होंगे। एक्टिविटी, अब आपको एक एक्टिविटी दी गई है, मेक फिंगर, ठीक है, पपेट। मेक आपको बनाने हैं फिंगर पपेट, कहते हैं कठपुतली को, ठीक है। पपेट का मतलब क्या होता है? कठपुतली, ठीक है। पपेट कहते हैं कठपुतली को। तो आपको अपनी उंगलियों से, अपनी फिंगर से कठपुतली बनानी है ऑफ डॉग्स। किसकी बनानी है? डॉग की। जैसे ये आपको दो दिखाई दे रही है ना, ऐसे डॉग की आपको कठपुतली बनानी है विद पेपर, पेपर की मदद से, ठीक है। ये पेपर देखिए, पेपर लगा रखा है, पेपर की मदद से आपको कठपुतली बनानी है डॉग की, as shown in the picture, जैसे कि आपको पिक्चर में दिखाई गई है, ठीक है। ये आपको बनानी है। फिर why is the dog called faithful animal, और आपको फिर बताना है कि डॉग को विश्वसनीय जानवर क्यों कहते हैं, ठीक है। डॉग जो है उसे वफादार जानवर क्यों कहा जाता है, या डॉग को वफादार जानवर के नाम से क्यों जाना जाता है, क्यों उसे वफादार जानवर के नाम से बुलाया जाता है, तो ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपकी एक्टिविटी है, ये आपको परफॉर्म करनी है, ठीक है। ये आपको ऐसे पपेट खुद से बनाने हैं, ठीक है, और पेपर का यूज करके फिर आपको ये बताना है कि डॉग विश्वसनीय जानवर क्यों है, ठीक है। यहाँ पे ये चैप्टर आपका ख़त्म होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसका फिफ्थ चैप्टर करें, करेंगे, ठीक है। Thank you all of you, thank you for watching. अगर कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप किसी और सब्जेक्ट का वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Okay, thank you all of you, thank you for watching.